हाई दोस्तों आप देख रहे हैं फल में बीट और मैं हूँ आपके साथ कृतिका सीरियल सस्राल सिमर का टू की कहानी अब एक नया मोड ले चुकी है आपने बीते एपिसोड में देखा कि सिमर और आरव घूमने गए होते हैं वहाँ पे वो दोनों चाय पी रहे होते हैं और इसी दोरान आरव के उपर एक गाड़ी चड़ने वाली होती है लेकिन आरव को बचाने के चकर में सिमर के साथ बड़ा हाथसा हो जाता है लेकिन आरव सिमर को बचा लेता है सिमर दूर जाकर गिर जाती है लेकिन उसे चोट नहीं आई होती है लेकिन क्या आपको पता है सिमर आरफ के एक्सिडेंट को पैच लेकिन क्या आपको पता है कि आरफ इस पूरे इंसिडेंट के बाद फूट फूट कर रोने लगा उसने सिमर का हाथ पकड़ा और वो अपने emotions को बया करने लगा जी हां आपको बता दे आरफ सिमर को कहता है कि वो उसे खोना नहीं चाहता है उसे उसे खोने का डर सता रहा है इतना ही नहीं आरफ ने सिमर को कहा कि वो बहुत जादा डर गया था जब वो गाड़ी उसके उपर चड़ने वाली थी क्योंकि उसे लगता है क वो उसकी खुशी से ही खुश है और आरव ने ये भी कहा सिमर को कि सिमर जब तक उसकी जंदगी में है तो उसे अपनी जंदगी बेहत कूपसूरत लगती है कुल मिला कर देखा जाए तो आरव और सिमर जहां एक तरफ गितांजली देवी के कहने के चलते अलग होने वाले हैं वही दूसरी तरफ आरव और सिमर एक दूसरे से अलग नहीं होना चाहते हैं अब ऐसे में देखने वाली बात ये होगी क्या आरव और समर अब बड़ी मा के खिलाब जाकर एक दूसरे के साथ रहने का फैसला ले लेंगे या फिर बड़ी मा के आगे ये दोनों हार जाएंगे कैसा लगा आपको हमारे ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं इस वीडियो में इतना ही